अस्सलाम वालेकुम प्यारे viewers, welcome back to my channel Sehri's Glam Guide. अच्छा जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज मैं आपके सामने लेके आ गई हूँ एक प्रोडक्ट का रिव्यू जिसे मैंने दराज की 7.7 की सेल में से परचेज़ किया था और आज मैं आपके साथ इसका डिटेल रिव्यू शेयर करूँगी। ये है जी अल्ट्रासोनिक की ब्यूटी शोवल मशीन स्क्रबर और आज मैं आपके साथ इसका रिव्यू शेयर करूंगी। अच्छा, मुझे जो है blackheads का बहुत इश्यूज़ था, तो मैंने ये मशीन जो है दराज पर देखी और काफ़ी अरसे से ये जो है मेरे कार्ट में है और फिर मैंने इसको सोचा कि मैं परचेज़ करती हूँ इसको। इस तरह की ये इसकी कुछ पैकेजिंग नज़र आती है। इस तरह की ये पैकेजिंग में, बॉक्स की पैकेजिंग में ये हम मुझे रिसीव हुई है ये मशीन थी। और उसके बाद ये जो है इसके साथ ये दो सिलिकॉन के ये रिसीव हुए मुझे। इस एक के साथ जो है आप क्लिनजिंग कर सकते हैं और एक के साथ हल्की हल्की सी स्क्रबिंग कर सकते हैं। ये दो पार्ट्स थे जो मुझे इसके साथ रिसीव हुए हैं।
अगर इसकी क्वालिटी की बात की जाए तो क्वालिटी जो है इसकी टेन आउट ऑफ टेन है। आप लोग अपनी आंखों से भी देख सकते हैं। अब मैं आपको इसका लिड रिमूव करके दिखाती हूँ कि अंदर से जो मशीन है, ये जो स्क्रबर है, इसकी शेप कैसी है। सो, और ये देख लें, ये इसका ये शेप इस तरह से है, आगे से ये स्टील की बनी हुई होती है। इसको हम यूज़ करके तो अपने जो blackheads हैं वो रिमूव कर सकते हैं। अच्छा, ये स्क्रबर जो है आपकी लाइफ को बहुत आसान कर देता है क्योंकि ये रिचार्जेबल है और जो दूसरे फ़िज़िकल स्क्रब्स होते हैं वो आपके पोर्स को मज़ीद इनलार्ज कर देते हैं। आपने स्क्रब्स तो यूज़ करना ही होता है ना अपने blackheads को रिमूव करने के लिए। सो ये एक ऐसा लाइफ सेविंग स्क्रबर है जो आपके पोर्स को बिल्कुल भी इनलार्ज नहीं करेगा, बस ये आपके पोर्स को क्लीन करेगा। उसके बाद जो है आप कोई अच्छा सा टोनर यूज़ कर लें। अच्छा, अब मैं आपको इसको यूज़ करने का तरीका बता देती हूँ। अब आपने अपने फेस के ऊपर कोई भी एलोवेरा जेल लगा लें, कोई क्लिनज़र लगा लें या थोड़ा सा रोज़ वाटर स्प्रिंकल कर लें अपने फेस के ऊपर। इसको आपने बहुत हल्के हाथों से, बहुत स्लो स्लो, बहुत तेज़ी के साथ नहीं, बहुत स्लो आपने इसको अपने फेस के ऊपर ग्लाइड करना है। आप इसको अपने नोज़ से स्टार्ट कर लें और बहुत स्लो स्लो आपने इसको ग्लाइड करते जाना है और सारे जो blackheads हैं वो जो हैं इस तरह से एक्सट्रैक्ट होकर। अच्छा, मैंने ये इसको अपने नोज़ और चिन पे यूज़ किया था। सो सारा जो सीबम है और जो blackheads जितने भी थे मेरे नोज़ और चिन में, ये इसके ऊपर आ चुके हैं। ये आप लोग देख सकते हैं, ये सारे blackheads हैं। मैं हाथ के ऊपर भी आपको दिखा रही हूँ। सो ये बहुत ही अच्छी किस्म की मशीन है और आप इसको ज़रूर परचेज़ करें। ये आपकी स्किन केयर में मस्ट have के तौर पर होनी चाहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. अल्लाह हाफिज़।